जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 सितंबर और 17 सितंबर के तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए 16 और 17 सितंबर का दिन कैसा रहेगा, इन दो दिनों में क्या ग्रह नक्षत्रों में परिवर्तन होंगे, कौन सा ग्रह राशि परिवर्तित करेगा और क्या शुभ तिथि होगी, क्या योग बनेगा, वो आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, करियर, नौकरी, दुकान, हर चीज़ के बारे में। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो चलिए जान लेते हैं तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में। 16 सितंबर की बात करें तो ये श्राद्ध पक्ष की चतुर्दशी तिथि है, जो कि चतुर्दशी तिथि शाम तक रहेगी और मघा नक्षत्र रहेगा। सिद्ध नाम का योग बन रहा है इस दिन सुबह सात बजकर बयालीस मिनट तक, उसके बाद साध्य नाम का योग बनेगा। बुधवार का ये दिन है और सूर्य इस दिन शाम सात बजकर तेईस मिनट तक सिंह राशि में रहेंगे, उसके बाद राशि परिवर्तित करके कन्या राशि में आ जाएंगे। चंद्रमा इस दिन सिंह राशि में चल रहे हैं। तो ये जो स्थिति है, इस दिन कोई अभिजीत मुहूर्त नहीं है, लेकिन सूर्य का गोचर होगा जो कि काफ़ी इफेक्टिव होगा, क्योंकि सूर्य का गोचर और बुध का गोचर ऐसा होता है जो कि राशि बदलते ही अपना प्रभाव देना शुरू कर देता है। 17 सितंबर की बात करते हैं तो ये कृष्ण पक्ष की यानी श्राद्ध पक्ष की अमावस्या तिथि है और इसे श्राद्ध अमावस्या कहा जाता है, पितृ अमावस्या कहा जाता है। तो ये जो अमावस्या तिथि है ये बहुत ही शुभ है। इस दिन पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र होगा, शुभ योग बनेगा, गुरुवार का दिन है। सूर्य कन्या राशि में आ चुके हैं और चंद्रमा शाम 3 बजे तक सिंह राशि में रहेंगे, उसके बाद आपकी बारहवें भाव में आ जाएंगे यानी कन्या राशि में आ जाएंगे। इस दिन अभिजीत मुहूर्त की बात करें तो ये सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट तक है। तुला राशि की हम बात कर रहे हैं। तुला राशि के लोगों के लिए यहाँ चंद्रमा की जो स्थिति होगी वो आपके एकादश भाव में है, यानी सिंह राशि में चंद्रमा है जो कि आपका एकादश भाव है। एकादश भाव जो होता है ये लाभ भाव कहा जाता है। ये दो दिन आपके आर्थिक मामलों के लिए अच्छे रहेंगे, आपको अच्छे फल इन दो दिनों में देखने को मिलेंगे, क्योंकि एकादश भाव के चंद्रमा आपके लिए लाभ के योग बना रहे हैं। हालांकि पारिवारिक जीवन में आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी। आपके बड़े भाई बहनों के साथ किसी बात को लेकर मनमुटाव की स्थिति बन सकती है, तो ऐसी स्थिति में आपको बचने की कोशिश ज़रूर करनी है और अपना जो व्यवहार है उसमें सकारात्मक परिवर्तन लाने की आवश्यकता है। जितना आप सकारात्मक रहेंगे उतना ही ऐसी चीज़ों से आप दूर रह सकते हैं।
इस दौरान आप अपने घर वालों के साथ, अपने दोस्तों के साथ अच्छा एंजॉय भी करेंगे। आपके घर पर खुशियों का माहौल भी बना रहेगा और बहुत समय से घर पर चले आ रहे झगड़ों से भी मुक्ति मिलेगी। ये समय सभी गिले शिकवों को दूर करने का होगा। आप अपने परिवार में एक अच्छा सामंजस्य बना पाएंगे। आपके कुछ रिश्तेदार इन दिनों में आपके घर आ सकते हैं। आज आपके घर और आपके आसपास का माहौल काफ़ी संपूर्णता भरा रहेगा और जो आपको खुशी का एहसास दिलाएगा। बस अपने भाई बहनों के साथ थोड़ा सा संयम से आपको पेश आना है। इस दौरान आपको लगेगा जो भी चीज़ें हैं, जो भी काम हो रहे हैं, वो आपके अनुसार ही चल रहे हैं। सब कुछ आपके नियंत्रण में है और अपनी जिम्मेदारियों को आप बखूबी निभा भी रहे हैं। बस इसी तरह से सब कुछ चलता रहे तो इसलिए आपको हर चीज़ पर ध्यान देना है। सब कुछ आपके पक्ष में रहे तो चिंता की कोई बात नहीं है। बस अपने काम पर आपको फोकस रखना है और ख़ुद पर आपको ध्यान रखना है। अगर आर्थिक स्थिति की बात करें तो आर्थिक रूप के लिए आज का दिन जो है काफ़ी अनुकूल है, कोई समस्या दिखाई नहीं दे रही है। आपके आय के साधन भी बढ़ते दिख रहे हैं और स्थिर भी दिखाई दे रहे हैं। लेकिन किसी भी तरह की लापरवाही ना बरतें, किसी भी काम को लेकर लापरवाही ना बरतें, क्योंकि अगर आप लापरवाही करते हैं तो किसी मौके को हाथ से गवा बैठते हैं। तो अच्छा रहेगा अपने निवेश करने जा रहे हैं तो उसका ध्यान रखें। अगर आप कोई उधार में ख़रीदारी करना जा रहे हैं तो उसका ध्यान रखें। उधार में कोई भी ख़रीदारी करने के बारे में आपको बिल्कुल नहीं सोचना है, क्योंकि अगर आप उधार में कोई ख़रीदारी करते हैं तो वो ज़रूर आपको नुकसान पहुंचा सकती है। इस समय कोई व्यक्ति आपका ध्यान अपनी तरफ खींच सकता है, आपके जीवन में नई उमंग और जज्बात पैसा पैदा कर सकता है। प्रेम संबंध के मामले में ये समय अच्छा रहेगा। आपके जीवन में प्रेम की बहार होगी, रिश्तों में एक आकर्षण होगा जिसमें गंभीरता से आप इस बारे में विचार भी कर सकते हैं, गंभीरता से उस रिश्ते के बारे में आप सोच भी सकते हैं। तो ये प्रेम संबंध के लिए अच्छा है, व्यवहारिक जीवन के लिए भी अच्छा है और पारिवारिक जीवन के लिए भी अच्छा है। अगर आप किसी बात को लेकर चिंता है और या फिर आपके काम में कोई अड़चन आ रही है तो सबसे पहले आपको उस चिंता को दूर करना है जो आपके काम की रुकावट ना बने। बस मेहनत पर ध्यान रखना है और जो रुकावटें हैं उनको पार करते जाना है। अगर कोई आपके बजट के अनुसार आपके लायक कोई काम आपको हाथ में आता दिखाई दे तो उसको भी पकड़ के रखना है। जिस काम के बारे में आपको लगता है कि इस काम को आप कर सकते हैं और वो आपके बजट में भी है तो उस काम पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना होगा ताकि आप उससे अच्छा लाभ कमा सकें। इसके अलावा सूर्य का राशि परिवर्तन भी होगा और सूर्य का ये राशि परिवर्तन हालांकि आपके लिए जो कन्या राशि में है, बारहवें भाव में है, जो आपके व्यय का भाव है, तो खर्चा तो आपको कराएगा ही। यहाँ बुधादित्य योग भी बनेगा, बुध के साथ सूर्य बैठेंगे बारहवें भाव में, लेकिन जो व्यापारियों के लिए समय होगा वो अनुकूल जरूर कहा जा सकता है। व्यापारियों के लिए ये समय कई तरह की अनुकूलता लेकर आएगा। तो इस दौरान आपको सबसे अधिक तो खर्चे पर नियंत्रण करना है, अपने पैसे को ऐसे ही इन्वेस्ट नहीं करना है, बेकार में नहीं उड़ाना है, बेकार की खरीदारी नहीं करनी है। इन चीज़ों को आप जितना अवॉइड हो सके उतना अवॉइड करें। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो स्वास्थ्य का ध्यान रखें। कुछ मौसमी बीमारियां या कुछ आलस ज़्यादा रह सकता है, इसके लिए आपको समय पर व्यायाम करना चाहिए। खाने, अपने पौष्टिक आहार आपको अपने दिनचर्या में शामिल करना चाहिए ताकि आप खुद स्वस्थ रह सकें। तो इन चीज़ों पर आप ध्यान रखें। अब बात करते हैं विद्यार्थियों की। तो विद्यार्थियों के लिए भी ये समय देखिए कई तरह के अवसरों को हाथ में आने का समय है। अगर आप स्पोर्ट्स से जुड़े हुए हैं तो इन दिनों में कोई मौका मिल सकता है आपको आगे बढ़ने का, और विद्यार्थी इस समय अपनी अच्छी पकड़ बना पाएंगे अपने सब्जेक्ट पर। जो आपको कुछ कठिन लगता है उसको भी आप अपनी टीचर्स के सहयोग से, अपने बड़ों के सहयोग से उस पर भी आप अच्छी पकड़ बना पाएंगे। तो विद्यार्थियों के लिए भी समय जो है काफ़ी अनुकूल है। अब हम बात करते हैं अमावस्या तिथि के बारे में, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है। देखिए, अमावस्या जो तिथि है ये श्राद्ध पक्ष में आने वाली अमावस्या है। इसको श्राद्ध अमावस्या, पितृपक्ष अमावस्या कहा जाता है। इस दिन उन पितरों का श्राद्ध किया जाता है जिनकी आपको तिथि नहीं मालूम होती या जिनका आप श्राद्ध करना भूल जाते हैं। तो इसीलिए इसको कहते हैं कि सर्व पितृ, सभी पितरों का एक साथ श्राद्ध करना। तो इस दिन आप एक साथ अपने सभी पितरों का श्राद्ध करें, उनका स्मरण करें, जो भूले हैं आप वो भी, और उनके नाम का आप पिंडदान करें, तर्पण करें, ब्राह्मणों को भोज कराएं या उनको समर्पित करके आप कुछ दान कर सकते हैं। अन्न का दान, वस्त्र का दान, धन का दान, किसी भी चीज़ का आप दान कर सकते हैं। अगर आप इस दिन अपने पितरों को खुश करते हैं तो पितर इस दिन खुश होकर अपने धाम वापस चले जाते हैं और आपके ऊपर सुख स्मृति, आपके सुख समृद्धि आपको देते हैं, परिवार में खुशियों का आशीर्वाद देकर जाते हैं। भगवान विष्णु का आशीर्वाद आपके पास रहता है। इस दिन आप देखिए एक कार्य ज़रूर करें। एक तो इस दिन आप अपने मुख्य दरवाजे पर एक दीपक जलाएं, एक छत पर दीपक जलाएं और पीपल के पेड़ के पास एक दीपक जलाएं, जल चढ़ाएं पीपल को और परिक्रमा भी करें। ये इस दिन का बहुत उत्तम उपाय है, इसे आप ज़रूर करें। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।